Makar राशि वाले दोस्तों, इस वीडियो में july, August और september माह की बात करेंगे। ग्रह गोचर के अनुसार तीनों महीने कैसे रहने वाले हैं उस पर चर्चा करेंगे। इन तीन महीनों के बाद अक्टूबर माह से आपकी राशि पर महत्वपूर्ण बदलाव शुरू हो जाएंगे। 30 अक्टूबर को सुख स्थान पर निर्माण हो रहे गुरु चंडाल योग से मुक्ति मिलेगी। इसके अलावा 4 नवंबर से सुख स्थान पर पड़ रही शनि की वक्र दृष्टि से भी बहुत बड़ी राहत मिलेगी। जैसे जैसे वर्ष व्यतीत होता जाएगा, मन में महसूस हो रही सुख शांति की कमी दूर होती जाएगी, सुख चैन जैसे फल मिलेंगे। वैसे भी साढ़े साती अपने अंतिम पड़ाव पर पहुंच चुकी है। साढ़े साती रूपी हाथी निकल चुका है, केवल पूंछ अभी बाकी है, इसलिए चिंता का कोई विषय नहीं है। आने वाले समय में जीवन पर छाए निराशा और संकट के घनघोर बादल पूरी तरह से साफ हो जाएंगे। नमस्कार दोस्तों, मैं एस्ट्रोलॉजर राजेश कालिया हार्दिक स्वागत करता हूं आपका अपने YouTube channel Akshitastro Master में। मेरे Makar राशि वाले दोस्तों, कैसे हो? Makar राशि के अलावा Makar लगन वाले दोस्त भी इस वीडियो को देख सकते हैं। दोस्तों, इस वीडियो में जीवन के सभी महत्वपूर्ण क्षेत्रों पर बात करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं आर्थिक क्षेत्र की। इन तीनों माह में शनि धन भाव पर वक्री अवस्था में संचार करेगा। शनि आपकी राशि के धन भाव का स्वामी भी है, इसलिए धन तो आएगा, परंतु धन का मैनेजमेंट करके चलना पड़ेगा। बचत को बचाए रखना आपके हाथों में रहेगा। फालतू के खर्चों पर लगाम लगाने की आवश्यकता रहेगी, नहीं तो एक हाथ से धन आया है तो दूसरे हाथ से निकल भी सकता है। इससे बैंक बैलेंस प्रभावित हो सकता है। धन का लेन देन सावधानी पूर्वक करें। दूसरों के बहकावे में आकर कोई बड़ा निवेश ना करें, क्योंकि 1 july से लेकर 18 August तक आय एवं लाभ आपके स्वामी मंगल के सहयोग में भी कुछ कमी रहेगी। आपकी राशि के सुख एवं लाभ आपका स्वामी मंगल 18 August तक अष्टम भाव बाधक स्थान पर संचार करेगा तथा वक्री शनि के साथ दृष्टि संबंध बनाएगा। 1 july से लेकर 18 August तक प्रॉपर्टी रिलेटेड कोई कार्य करने जा रहे हैं तो कुछ समय के लिए टाल दें तो अधिक बेहतर रहेगा। चतुर्थ भाव और मंगल दोनों का संबंध भूमि, भवन और जमीन जायदाद से है। चतुर्थ भाव पहले से ही गुरु चंडाल योग और शनि की वक्र दृष्टि से नकारात्मक ऊर्जा पैदा कर रहा है।
एक जुलाई से लेकर 18 अगस्त तक भूमिपुत्र मंगल भी अष्टम भाव बाधक स्थान पर शनि की वक्र दृष्टि में आ जाएगा, इसलिए यह समय भूमि, भवन या वाहन संबंधित कार्य करने के लिए बिल्कुल शुभ नहीं है। 18 अगस्त तक माता जी के स्वास्थ्य की भी नियमित रूप से जांच पड़ताल करवाते रहें। 18 अगस्त को मंगल बाधक स्थान से मुक्त होकर भाग्यभाव में प्रवेश कर जाएगा। इससे सुख चैन जैसे फल मिलेंगे। भाग्य के सहयोग से आय एवं लाभ में वृद्धि के अवसर पैदा होंगे। आर्थिक उन्नति, लाभ और सफलता को बल मिलेगा। परंतु 18 अगस्त तक मंगल के अष्टम भाव पर संचार से जोश जोश में होश भी बनाए रखें। अब बात करते हैं नौकरी पेशा दोस्तों, व्यापारियों और व्यवसायियों के लिए तीनों माह क्या संकेत दे रहे हैं। आप किसी भी प्रकार के कार्य, व्यापार और नौकरी पेशा से जुड़े हैं, खासकर 18 अगस्त तक वाणी पर नियंत्रण रखने की आवश्यकता रहेगी। वाणी का सोच विचार कर प्रयोग करें, नहीं तो वाणी के द्वारा कुवचन और कटुवचन के प्रयोग से बने बनाए कार्य बाधित हो सकते हैं। सरकारी कार्यों से जुड़े दोस्तों के लिए भी जुलाई माह के शुरुआती दो सप्ताह सतारह जुलाई तक और सितंबर माह के अंतिम दो सप्ताह सतारह सितंबर के बाद का समय अधिक बेहतर रहेगा। मध्य के कुछ समय में सूर्य शनि की वक्र दृष्टि में रहेगा। शनि की वक्र दृष्टि सूर्य की शुभता को प्रभावित करेगी। इस समय समाज में अपने मान सम्मान के प्रति सजग रहें, खासकर सतारह अगस्त से लेकर सतारह सितंबर तक अधिक सतर्क रहें। सतारह सितंबर को सूर्य राशि परिवर्तन कर भाग्यभाव में प्रवेश कर मजबूत स्थिति में आ जाएगा। व्यापारियों और व्यवसायियों को शुक्र और बुध के शुभ गोचर का लाभ मिलेगा। तीनों माह व्यापार कारक बुध का गोचर उत्तम बना रहेगा। सात जुलाई से लेकर 25 जुलाई तक व्यापार कारक बुध व्यापार भाव पर संचार करेगा, तो 25 जुलाई से पूरे सितंबर माह तक अष्टम भाव पर विपरीत राजयोग का निर्माण करेगा। इससे बुध के शुभ फल देखने को मिलेंगे। तीनों महीने व्यापारी दोस्तों के लिए परिस्थितियां अनुकूल बनी रहेंगी। कर्म भाव का स्वामी शुक्र भी इस अवधि में ज्यादातर सप्तम भाव पर संचार करेगा, इसलिए करियर के दृष्टिकोण से तीनों माह सकारात्मक बने रहेंगे। बात करें शिक्षा की तो शुक्र का सप्तम भाव पर संचार विद्यार्थियों के लिए भी उत्तम रहेगा, लेकिन सात जुलाई से लेकर सात अगस्त तक शुक्र अष्टम भाव पर संचार करेगा, इसलिए इस समय विद्यार्थी शिक्षा के प्रति रुचि और एकाग्रता में कोई कमी ना करें। सात अगस्त को शुक्र वक्री अवस्था के कारणवश एक बार फिर सप्तम भाव में प्रवेश कर जाएगा तथा सितंबर माह तक सप्तम भाव पर ही गोचरस्थ रहेगा, जो कि विद्यार्थियों के लिए उत्तम रहेगा। शुक्र के शुभ गोचर का विद्यार्थियों को पूरा लाभ मिलेगा। बात करें मकर राशि वाले प्रेमियों की तो आपकी राशि के प्रेम प्यार भाव का स्वामी शुक्र है।
इस अवधि में प्रेमियों को प्रेम, प्यार और रोमांस कारक शुक्र के शुभ गोचर का बहुत लाभ मिलेगा। प्रेमी प्रेम संबंधों और रोमांस के मोर्चे पर आनंद, रोमांच और प्रसन्नता की अनुभूति करेंगे, परंतु बीच में एक महीना ऐसा आएगा प्रेमियों को फूंक फूंक कर कदम आगे बढ़ाने की आवश्यकता रहेगी। सात जुलाई से लेकर सात अगस्त तक ऐसा समय रहेगा जब शुक्र अष्टम भाव पर शनि के साथ दृष्टि संबंध बनाएगा। शुक्र पर शनि की वक्र दृष्टि पड़ेगी, इसलिए इस समय शुक्र के सहयोग में कुछ कमी रहेगी। प्रेमी जन के साथ मन मुटाव की संभावना बढ़ सकती है। विरोधी भी षड्यंत्र रचने में सक्रिय रहेंगे। आपके प्रेम संबंधों से चिढ़ने और विरोधाभास रखने वाले परस्पर मन मुटाव पैदा करने के पुरजोर प्रयत्न करेंगे। एक महीने में एक दूसरे के प्रति विश्वास में कोई कमी ना करें, दूसरों के बहकावे में ना आए। सात अगस्त को शुक्र फिर से दंपत्य भाव में प्रवेश कर जाएगा। इससे प्रेम संबंधों में सकारात्मक मोड़ आएगा। पिछले समय से चले आ रहे मन मुटाव भी दूर होंगे। प्रेम संबंधों को विवाह सूत्र में बांधने के इच्छुक दोस्तों को शुक्र के इस गोचर का लाभ मिलेगा। बात करें शादीशुदा दोस्तों अर्थात दंपत्य जीवन की, तो अठारह अगस्त तक मंगल का अष्टम भाव पर संचार जीवन साथी के सुख, स्नेह, सहयोग, स्वास्थ्य और स्वभाव पर विपरीत प्रभाव डाल सकता है। अठारह अगस्त को मंगल अष्टम भाव से प्रस्थान कर जाएगा। इससे दाम्पत्य जीवन में सुख, शांति और प्रसन्नता का माहौल बनेगा। जीवन साथी के स्वास्थ्य में बेहतर बदलाव आएगा। कुल मिलाकर 18 अगस्त के बाद का समय दाम्पत्य जीवन में सुख शांति के लिए अधिक अनुकूल रहेगा। आपको यह वीडियो कैसी लगी कृपया लाइक, शेयर, कमेंट्स और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।